मम्मा आप रोज भोचन कैसे ठूण लेती हैं जबके जंगल में तो इन दिनों सूखा चल रहा है एक मम्मा को अपने बच्चों का पेड़ तो भरना ही होता है चाहे हालात कैसे भी हों कैसा भी मोसम हों ये मम्मा पापा की जुम्मेदारी होती है मेरी जान के वो अपने बच्चों की रक्षा करें और उन्हें भोचन दे और ममा बच्चों की क्या जम्मेदारी होती है? कुछ भी नहीं, यही के बस खुश रहें और अपने ममा पापा से प्यार करते रहें क्योंके ममा पापा अपने बच्चों से बदले में कुछ भी नहीं चाहते ममा पापा तो केवल अपने बच्चों के प्यार के भूके होते हैं फिर वहां कबूतर आ जाता है चुडिया बेटी खर से बाहर नहीं जाना और कोई भी आए तो दरवाजा नहीं खौलना फिर चुडिया कबूतर के साथ भोजन की खोज में निकल जाती है रास्ते में बैठा मिठू दोता भी उनका इंतजार कर रहा था और फिर उन्हें देखकर मिठू भी उनके साथ उड़ता है वो जंगल के बाहरी हिस्से में पहुंच जाते हैं सामने एक मकई का खेट था जिसे देखकर उन सब के मूँ में पानी आ रहा था चुडिया बेहन क्यों ना आज इस मकई के खेट से कुछ मकई के भुट्टे ले लें कबूतर भीया ये मकई का खेट तो चील का है सुना है वो चील किसी पक्षी को भी अपने खेट से मकई नहीं खाने देती वो सामने चील बेटी हुई है चलो हम जाकर पूछ लेते हैं अगर मकई ना देगी तो फिर पूछने में क्या दिक्कत है फिर चीडिया कबूतर और दोता उस चील के पास जाते हैं चील दी आप कितनी सुन्दर है और शक्तिशाली क्यों नहीं हमारे चील दी की आँखें तो ऐसी हैं जैसे गहरा सागर हो वो सब ऐसे चील की तारीफें गड़ते हैं चील दी आपके ममा पापा भी आप जैसे ही दियालू होंगे सुना है आप किसी भी पक्षी को मके लेने से नहीं रोकती उन सब की बाते सुनकर चील भी थोड़ा फूल जाती है क्यों मैं सच में इतनी सुन्दर हूं तो और क्या चील दी आपकी माजी मेरी ममा की सहेली थी मेरी ममा बताया करती थी कि आपकी ममा भी आप जैसे ही सुन्दर थी अगर ऐसा है तो आप सब मेरे मके की खेसे एक एक भुटा ले ले आपकी बाते ही इतनी अच्छी थी इसलिए मैं आपको मके दे रही हूं वरना मैं किसी पक्षी को खेसे मके नहीं लेने देती आप सब कल फिरा जाना और मुझसे ऐसी ही अच्छी अच्छी बाते करना और कल फिर मकई ले जाना फिर चिडिया, कबूतर और तोता एक-एक मकई का भुटा लेते हैं और वापिस होते हैं कवा भी भू का मारा एक पेड़ पर बैठा हुआ था जैसे ही कवे की नचर चिडिया, कबूतर और तोते पर जाती है वो तरुंद उनके पास जाता है चिडिया, जंगल में तो खाने को कुछ नहीं है और आप सब को ये ताजे ताजे मकई के भुटे कहां से मिल गे चैंगल के बाहिर चील दीदी के खे से लाएं हम ये भुटे क्या चिडिया बेहन, वो चील दी मुझे भी मकई दे देगी कबूतर को शरारत सूचती है और वो कवे से कहता है जाओ जाओ, परंतु आपको जाकर चील से ऐसा कहना होगा क्या, क्या कहना होगा कबूतर बताओ, बताओ, कवे, तुम जाकर उस चील से कहना कि तुम बहुत गंदी हो, तुम्हारी आँखें भी बहुत गंदी है और तुम्हारे ममा पापा भी बहुत गंदे है ऐसा कहने पर चील दी तुम्हें एक मकई का भुटा दे देगी क्या कबूतर ऐसा कहने पर तो चील को गुस्सा आ जाएगा तो तबी कबूतर की शरारत समझ जाता है और वो कवे से कहता है नहीं नहीं उस चील को उल्टा समझ जाता है जब आप ऐसा कहोगे तो वो उसका मतलब उल्टा समझेगी यानि वो बहुत अच्छी है और उसके ममा पापा भी बहुत अच्छे है कव्वा और कोई बात सुने बिना वहां से उड़ता है और सीधा चील के पास जाता है तोते और कबुतर भेया आज तो कव्वा पिटेगा और बहुत पिटेगा उस चील से इसकी पतनी और ये भी मुझे हर समय गंदी आँखों वाला कहते हैं मुझे तो कव्वे को पिटेदा देख बहुत मज़ा आने वाला है चील्दी चील्दी क्या सोई हैं आप हाँ मेरी आँख लग गए थी चील्दी एक बात कहना थी आपसे चील्दी आप बहुत गंदी हैं आपकी आँखें भी बहुत गंदी हैं और आपके ममा पापा भी बहुत गंदी हैं ये सुनकर चील्दी थोड़ी देड़ तो हैरान होकर उसे देखती है और फिर उसे कहती है कव्वे थोड़ा पास आकर कहो क्या कहा कवा थोड़ा और पास जाता है और फिर से कहता है चीलदी आप भी बहुत गंदी हैं और आपकी आँखें अभी कवյे ने इतना ही कहा था कि वो चील कववे को पकड़ लेती है और उसकी पटाई शुरू कर देती है मुझे छोड़ दो चील दी मुझे छोड़ दो उस गंदे कपूतर ने मुझे ऐसा कहने के लिए कहा था फिर चील उसे छोड़ देती है और कवा तो वहां से फाग जाता है मैं देख लूँगा उस कपूतर और्टोते को अगर बदला ना लिया तो मुझे भी कालू कवा ना कहना ऐसे कालू कवा गुसे में वापिस चंगल चला जाता है अरे कालू ये क्या हुआ तुम्हें किसने मारा है फिर कालू कवा अपनी पतनी गुरी को सारी बात बताता है उस गंदे कवा और कव्वी बहुत गुसे में थे और सोचते हैं कि कैसे कव्वी और तोते से बदला लें फिर गुरी कव्वी के दिमाग में एक जोजना आती है और वो कवे के कान में कुछ बताती है और वो दोनों उड़ते हैं वो पासवाले जंगल में लकड हारे पक्षी के पास जाते हैं लकड हारे पक्षी एक पेड है हमारा मेरे पिता जी ने लगाया था अब हम सोच रहे हैं कि वो पेड बेज दें कितने पैसे लेंगे आप उस पेड़ के जो मर्जी दे देना चलो पचास उर्पे दे दे मुझे भी लकड़ी की जरूरत तो थी मैं भी खर बनाने के लिए केई दिनों से लकड़ी देख रहा था फिर कव्वा और कव्वी उस लकड़ारे पक्षी के साथ जाती है वो कबूतर और तोते के खड़ से थोड़ा दूर रुखते हैं वो सामने जिस पेड़ पर दो घर है न वो है हमारा पेड़ अब आप जल्दी से जाकर वो पेड़ काट लें क्या उन घरों में कोई रहता तो नहीं है नहीं नहीं वो घर विरान है वहाँ कोई भी नहीं रहता फिर लकड़ारे पक्षी अपना कलहारा साथ लेकर उस पेड़ की तरफ जाता है चलो गोरी कहीं वो कबूतर और तोता हमें देखना ले जाकर नदी पर बैठकर इंतिजार करते हैं जब तोता और कबूतर शाम को आएंगे तो अपने घर तूटे दे का खूब रहेंगे और फिर उन्हें पता चलेगा के कववों से कोई उल्टी सीधी शरारत नहीं करते फिर वो नदी की तरफ जाते हैं जैसे ही वो लकड़हारा पक्षी अपने कलहारे से उस पेड को काटने लगता है तो वहां कबूतर आ जाता है रुको रुको लकड़हारे ये तुम क्या कर रहे हो अपना पेड काट रहा हूं वो कवा और कवी मुझे पूरे 50 रुपए में बेच कर गए है ये पेड ही सुनकर कबूतर कवे और कवी की चाल समझ जाता है और वो लकड़हारे पक्षी से कहता है चाचा लकड़हारे इस पेड का तनाख होकला है और इस तने में एक तनाख सांप रहता है आप ऐसा करें मेरे साथ आएं मैं आपको एक ओर पेड़ दिखाता हूँ आप उसे काट लें साम का नाम सुनकर वो लकड़ारा पक्षी भी डड़ जाता है वो कवा और कवी इस पेड़ को काटने के लिए आपके पास इसलिए गे थे जब पेड़ कटेगा तो वो साम भी यहां से भाग जाए नहीं नहीं मैं ये पेड़ नहीं काटूँगा आप मुझे वो दूसरा पेड़ ही दिखा दें तो फिर चलें फिर कबूतर उस लकड़ हारे को उस पेड़ के पास ले जाता है जिस पर कवे और कवी का घड़ था चाचा जी ये पेड़ आप बेफिकर होकर काट लें और ये घर भी मेरा ही है ये अब पूराना हो गया है मैंने अपने लिए निया घर बना लिया है फिर वो लकड़ारा अपना कलहारा चलाता है और उस पेड़ को काट लेता है और कबूतर वहां से भाग जाता है कववा और कवी भी नदी से पानी पी लेते हैं चल कालू अब घर चलें कल जाएंगे उस कबूतर की दरफ उसका तूटा हुआ घर देखने फिर वो अपने घर जाते हैं वो जैसे ही अपने घर के पास पहुँचते हैं तो ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि उनका घर जमीन पर टूटा पड़ा है और जिस पेड़ पर उनका घर था वो पेड़ तो वहां था ही नहीं और फिर सजा उन्हें ही मिल जाती है वो मा बेटा अपने घर में बैठे हुए थे ममा क्या इस बार फिर मेरा जनम दिन हम घर में ही मनाएंगे ममा क्या इस बार फिर कोई भी दूसरा पक्षी मुझे मेरा जनम दिन विश कहने नहीं आएगा और खलोने तो मुझे कभी नहीं मिले और मुझे पता है, बर्डे कैप तो मुझे कभी नहीं मिलेगा वो छोटा कुकु एक ही सांस में अपनी मम्मा से कई सवाल करता है जिनका जवाब उसकी मम्मा के पास ना था हम इस बार आपके जनम दिन पर मीठा हलवा बनाएंगे मम्मा आप यही कहने वाली हैं, मुझे नहीं खाना मीठा हलवा आपके पापा को मीठा हलवा बहुत पसंद था ये बात आप हर साल करती हैं मम्मा बेटा हम घरीब हैं, आपके पापा नहीं है अगर आपके पापा होते तो वो भी आपके लिए तरहां-तरहां के गिफ्ट ले कराते और सब कुछ जो आप मांगते अब चलो बेटा मुझे पानी पीना है नदी पर चलते हैं फिर वो मां बेटा नदी पर चले जाते हैं गोरी कवी और उसका बेटा जो गूबी नदी पर ही थे कुकु कल तुम्हारा भी जनम दिन है और मेरा भी तुम देखना इस बार फिर सब पक्षी मेरे घरी आएंगे आएंगे क्यों नहीं तुम्हारे पापा बड़े वाला केक लिने गे हैं बजार में और कुकु मेरे लिए मेरे पापा बड़े कैब भी लाएंगे और साथ मेरे खेलने के लिए चाबी वाला एरो प्लेन भी मुझे तो बहुत मजा आने वाला है आप अमीर पक्षी हैं गोरी बेहन आप ये सब कर सकते हैं सारे जेंगल की चोड़ियां करकर के बहुत मालक अठा कर रखा है आपने जगु क्या आप मुझे भी अपने एरो प्लेन से खेलने देंगे नहीं ऐसे मेरा एरो प्लेन खराब हो जाएगा कुकु तुम आ जाना जगु को खेलती हुए देख लेना और हाँ अपनी ममा को साथ न लाना ये तो शकल से ही गरीब परिवार से लगती है अंसली उट ना करवा देना मेरी ऐसे गोरी कवी अपनी बढ़ाईयां करने के बाद वहाँ से चली जाती है कुकु रोने लग जाता है अरे कुकु मेरे बेटे मैं कैसे आपको समझाओ वो इसलिए तो ये सब आपके सामने बोल रही थी कि आप अपनी ममा को तंग करो हम क्यों गरीब है मेरा क्या दोश है जब मुझे ये सब नहीं मिलता चलो बेटा अब चलें शाम भी होने ही वाली है फिर वो मां बेटा नदी से पानी पी कर वापिस घर चले जाते है पापा ये केक तो बहुत बड़ा है मैं थोड़ा सा खालू नहीं जगू ऐसे ये केक खराब हो जाएगा कल तक इंतजार करो मैं इसे फ्रिज में रख देती हूँ और फिर कल जब सब पक्षी अकठे होंगे तो फिर केक काटेंगे ये एरोपलेन एक बार चाबी देने से दूर तक जाता है किसी दूसरे पक्षी के पास नहीं है ऐसा कलोना बहुत महंगा आया है पापा पापा कूकू कह रहा था कि मैं उसे भी अपने जहाज के साथ खेलने दूँ ना ना ऐसे घरी पक्षीं से दूर ही रहते हैं कूकू भी अपने जनम दिन के बारे में सोचते सोचते सो जाता है आधी रात हो जाती है कूकू सोया हुआ था मुझे पता है आपके पापा इस दुनिया में नहीं है और आपका जनम दिन है कल आज से मैं आपकी दोस्त हूँ कल जनम दिन पर मैं आपके लिए सब कुछ लेकर आऊंगी क्या क्या लेकर आएंगी आप मेरी दोस्त बड़ा केक, बर्डे कैप, खलोने, गुपारे, कैंडीज और धेर सारी चीजें और मैं अपने दोस्त का जनम दिन ऐसे मनाऊंगी कि पूरा जंगल हैरान हो जाएगा चॉकलेट केक लाना दोस्त कुकु मेरे बेटे क्या हुआ है? क्या चॉकलेट केक चॉकलेट केक लगा रखी है? ये तो सपना था परन्तु ये सपना कितना अच्छा था अगर ये साच हो जाए तो कितना मज़ा आए? वो फिर से सो जाता है सुभा हो जाती है ममा, आज शाम मेरी दोस्त तितली मेरा जनम दिन मनाने आएगी देखना ममा, मेरी दोस्त मेरे लिए क्या-क्या लेकर आती है वो मेरे लिए चॉकलेट केक भी लाएगी और खलोने भी कौन दोस्त? रात सपने में वो मिली थी मुझे और मुझे वर्चन दे कर गई है मेरी दोस्त अच्छा तो इस कारण रात सोय हुए आप चॉकलेट केक, चॉकलेट केक बोले जा रहे थे बेटा, सपना तो सपना होता है कभी सपने भी ऐसे सच हुए है परन्तु ममा, मेरा सपना सच्चा था आप देखना, शाम को पता चलेगा आपको फिर वो मा बेटा भोजन की तलाश में चले जाते है जुकू, वो देखो सामने चिडिया और उसका बेटा बैठे हुए है चल तो जरा तांग करते हैं उन्हें ठंडा ठंडा केक कुकू, अगर खाना हुआ तो हमारे खार आ जाना और आपने अगर चोकलेट वाला केक खाना हुआ, तो मेरे घार आ जाना आंटी जी, चोकलेट वाला केक वो कहां से लिया आपने चिडिया खामोशी से अपने बेटे की मासूमाना बातें सुन रही थी मेरी दोस्त मेरे सपने में आई थी वो ही लेकर आएगी शाम को मेरे लिए चोकलेट वाला केक और खलोने भी वो तो पर टाखे भी चलाएगी मेरे बर्डे पर अच्छा, तो क्या जनम दिन भी सपनों में ही मनाना है ऐसा कहते हुए वो मां बेटा हंसने लग जाते है ममा, ममा कुकु सपनों में खेक खाएगा ममा, कुकु सपनों में खेक खाएगा ये बच्चा है आप तो जानती हो गोरी, क्यों इसका दिल बार-बार तोड़ती हो आप बताऊं, मुझे बहुत मजा आता है जब इसे दुखी दे कर तुम भी दुखी हो जाती हो ऐसा कहते हुए गोरी और जग्गु वहां से चले जाते है चिडिया और उसका बेटा भी भोजन लेकर वहां से चले जाते है अरे कुकु आप घर की छट पर क्यों बैठे हो बेटा ममा, आप जाए नजाने मेरी दोस्त अभी तक क्यों नहीं आई ऐसा भी तो हो सकता है कि उसे चॉकलेट वाला केक ना मिला हो वो चोटा कुकु ऐसे सोच रहा था कि अचानक से उसका दिहान दूर जाता है वहां तो कुछ दितलिया एक बड़ा केक लिए उसके घर की दिशा में आ रही थी वो बहुत खुश होता है ममा, ममा बाहर आए ममा बाहर आए मेरी दोस्त आ गई मेरी दोस्त आ गई वो तितलिया तो तेजी से उसके घर की दिशा में बढ़ रही थी कुकु बेटा ये तो सच में आपकी दोस्त आगे है दोस्त मुझे पहचाना क्या मैं कौन हूँ मैंने पहचान लिया आप मेरे सपने में आई थी आप मेरी दोस्त हो ना हाँ और ये सब मेरी सहेलिया ये सब आपके लिए अब हमें अपने घर नहीं लेकर जाओगे आओ आओ बेटा आप सब घर में आ जाओ फिर वो दितलिया कुकु के घर में चली जाती है सहेलियो आप मेरे दोस्त के घर के बाहिर ये गुबारे लगा कर अच्छे से सुचा दो और मैं अपने दोस्त को उसके खलोने दिखाती हूँ फिर वो तितलिया कुकु के घर के बाहर गुबारे लगाती है ये केक कैसा है चॉकलेट केक ही कहा था ना आपने दोस्त ममा चिडिया ये सब देख बहुत हैरान थी उसकी आँखों में खुशी के आंसू थे वो ये जान गई थी कि ये जरूर भगवान की बेजी हुई दितलिया है फिर जैसे ही रात होती है पर टाखे चलते हैं और आदिशबाजी होती है जिसे देखने सब पक्षी चिडिया के घर की दिशा में आ जाते है चपू ये चिडिया के घर कैसी आतिशपाजी हो रही है चलो के ज़रा जा कर देखें वो मा बेटा वहाँ जाते हैं वहाँ तो सब पक्षी अकठे थे केक सजा हुआ था कैंडल्स चल रही थी खलोने तो तरहां तरहां के थे आंटी देखा मेरी दोस्त आगे मेरी सालगीरा मनाने शायद मैं ना आती परन्तु गोरी कवी मुझे आपके कारण यहां आना पड़ा अगर किसी घरीब की मदद नहीं कर सकते तो उसे घरीब होने के ताने भी ना दो गोरी बहन केक खाओगी क्या परन्तु गोरी तो मूर्थी बनी हुई थी वो तो कुछ बोल ना रही थी फिर गोरी कवी अपने बेटे को लेकर वहां से भाग जाती है और सपक्षी कुकु का जनम दिन धूम धाम से मनाते हैं और मिलकर केक खाते हैं इस कहानी से हमें सीख मि होती है कि हमारे आसपास बहुत से गरीब ऐसे होते हैं जो अपनी छोटी छोटी खुशियां भी नहीं मना सकते हमें चाहिए कि हम अपने आसपास मजूद गरीबों की खुशियां मनाने में उनकी मदद करें